मेरे प्रियों ये सुमसी के नाम से आपको मेरा प्यारा नमस्कार एसाया 55 उसके चटवा वचन से जब तक यहोवा मिल सकता है तब तक उसकी कोज में रहो जब तक वह निकट है तब तक उसे पुखारो प्रभु को कोजना है और पुखारना है जब वो निकट है उनकी ओर पुखारिएगा डूडने की समय में उनको कोजिएगा देखिए ये रेगिस्तान है ये सुमसी तड़के उटके मर्भुमी में जाके उसने प्रातना किया करके मर्कूस पहला आदे में पढ़ते हैं मेरे नालुमावडी के बहल में ये गाव रहता है एक जंगल है ये पारस्ट एरिया है ये मर्भुमी है यहां पर ताड का पेड और बदाम का पेड बहुत इस प्रकार रहता था यहां पर मैं बोर में आता था सुबह रोशनी आने के पहले मेरे गर से दो या तीन किलोमेंटर फैदल चलके यहां पर मैं आता था इस जंगल में मैं आता था देखिए, यहाँ लाल रंग की मिट्टी है, काजू का पेड़ है, बड़ा बड़ा पेड़ रहता था, इसको मेरे गाउं में बदाम का पेड़ इस प्रकार हम लोग कहला करते थे, इस पेड़ के नीचे मैं बैठता था, वच्छन को पढ़ने के लिए, उसको अधियन करने के सुबह उनको जब हम डूंडेंगे, तो मुझे पाओगे करके इशु ने कहा था ना, इसलिए मैं बोहर में आता था, यहां पर आकर मैं बाइबल पढ़ता था, प्रातना करता था, प्रभू को डूंडता था, और कहता था, प्रभू मुझ से बोलिये, उन दिनों में प्रातना किया करता था, दिल की गहराई से मैंने प्रभू को डूंडा, यह प्रभू तो मुझ से बोलना है, बात कीजिए, जब साम हो जाएगा तो, जो दूप गट जाएगा तो, आदम और आवभा किस प्रकार परमेश्र के बगिचा में उनकी आवाज को सुनेते, प्रभू मुझ से बात कीजिए करके कहता था, इस बात के लिए वो क्या करना है, सेवकाय के लिए कैसे करना है, वच्छन कर पढ़कर मैं प्रातना करता था, बीना बाइबल से यहां पर नहीं आता था, परमेश्र को कोजना है, इस रहिस्तान में प्रभू मुझे बहूत काया था, मुझे किस प्रकार सेवकाय को आगे बढ़ाना है, ये खांत में ही प्रभू से हम बात कर सेते हैं, इसलिए पार्मेशर को ऐसे जगा में डूंड ये, सुबह उठकर प्रातना करना है, प्रातना करने समय में आप सुएंगे तो थब पार्मेशर कैसे आप से मिलेंग दिन बर फोन में, सेल फोन में सारे समय को वियर्थ और वाटसप में, फेस्वुक में समय बिताने के चलते बोर में नई उठ पाते हैं, कैसे प्रभू आप से बात करेगा, लाइफ में एक डिसिप्लिन को मेंटेन करना है, मैं सही समय में सो जाओंगा, मैं लेट नहीं करू मैं सुबह उठना है, इसलिए मैं अनुसासन में अपने समय को पालन करने के लिए मैं सिखोंगा, सुबह उठ कर मुँ आद दोने के बाद प्रभू के लिए कोसिस कीजिएगा, और प्रातना करने के लिए अपने आदतों को बनाने से प्रभू आपसे मिल सकते हैं, कि वहानी क्यों अपनी कानों से आप सुन सकते हैं, साम का वक्त में, धंडे समय में, सारे काम को करने के बाद आप ये गंटा परमेशर के लिए समय दीजिएगा, अच्छा से परमेशर के वेदी पर बैट कर, यदि फुर्श है तो आप पार्क में, जंगल में, इदर उदर जा सकते हैं, समुंदर के किनार भी जा सकते हैं, अगर मैहला है तो गर में आप एकांत में, एक कमरा में आप बैट के परमेशर को डूड़ने के लिए कोसिस करना है, तब ये प्रभू हम से बोलेंगे, आई तक मैं यहीं पर प्रात्ना करके टहलता था, लगतार प्रात्ना किया करता था, इसी बात ने मेरे जिवन में बहुत आसिसों को लाया था, उसी आदत से आज भी प्रभू को थड़के उड़के डूड़ते हैं हम, तुरंत नहीं आएगा, आरपन कीजेगा, प्रभू आपको मदद करेंगे, डूड़े हैं आप, आद सुबह आप डूड़े हैं, देखेगा छोटे बच्चें जैसे ही वो सोता रहता है, सुबह उड़ते ही वे बच्चें अपनी मा की चेरा को डूड़ता है, नहीं तो रोना सुर्थ करते हैं, मा की चेरा को देखने से ये वो कुश हो जाता है, इस प्रकार थड़के उटके परमेशर की चेरा को डूड़ने के लिए, हे प्रभू तु आज मुझसे बात करना है, ऐसे करना है, दीरे दीरे इस बातों को आप आदत बना सकते हैं, दीरे दीरे परमेशर की वानी को आप सुनने की आदत को बनाना है, साथ में रहने की बात को आप महसूस कर सकते हैं, पवित्रात्मा उनकी बातों को आप पर प्रकट करेंगे, जब वचन को अध्यन करेंगे परमीशर की आत्मा की वहानी को आप सुनने की अनवों में आ सकते हैं प्रति दिन परमीशर की वहानी को सुनने के लिए आप कोशिस कीजिएगा प्रातना करने के लिए प्रयत्न कीजिए सुन्दर डंग से प्रभू आपसे बोलके आपको बहुत अच्छा से अगवाई करेगा प्रातना करेंगे हे पिता तु कितना बला है हमसे बात करते हैं मुझे सला को देता है अगवाई करता है मुझसे बात कीजिए प्रभू रात में आपको डूणना है तड़के उड़के डूणना है इस अनुबो को दीजिये करके जो कोई प्रातना करते हैं इस बेटी को दीजिये प्रभू इस बेटा कर इसको अनुबो को देके इनको मदद कीजिये प्रभू आपका साथ रहने के अनुबो को दीजिये आपके वानी को सुनके आपका साथ रहने के अनुववन को दीजिये प्रभू इस आसिस को इन पर दीजिये प्रभू जी इनको अगवाई कीजिये ये सुमस्य के नाम से इस प्रात्ना को मानते हैं आमेन, आमेन